Hi guys, welcome back to Indian skate noob. आज हम लोग देखने वाले हैं कि bearings कैसे चेंज करने हैं अपने स्केट के। तो ये MF900 है और ये MF500 है। दोनों के bearings काफ़ी पुराने हो चुके हैं, खासकर MF500 के तो बहुत पुराने हो चुके हैं, एक साल से ऊपर हो चुका है, एक साल तीन महीने के आसपास। तो इसके bearings तो चेंज करने बनते हैं 500 के, क्योंकि बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग गए हैं ये अब, क्योंकि मैंने इसको पानी में बहुत ज़्यादा चला दिया था। 900 के bearings मैं ऑलरेडी एक बार चेंज कर चुका हूँ, क्योंकि मैंने कॉन्टीन्यूस रेन में स्केट किया था इसको लेके। ऊपर आई बटन में लिंक डाल दूंगा, देखना चाहते हो अगर तुम। रोड पे स्केट करा था मैं, बिल्कुल बारिश में, दिल्ली की बारिश में। तो इसके चेंज करके मैंने एबेक 5 लगा दिए थे, जो कि मेरे पास फिट 100 में थे। तो मैं इसके एबेक 5 निकाल के अब abec 7 इसमें वापस लगाऊंगा। तो मैं तुम्हें दोनों bearings दिखाता हूँ अभी। और जो bearings मैं अभी लगाने वाला हूँ वो abec 7 है ऑक्सेलो के, ठीक है। तो ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ का, थ्री हंड्रेड रुपीज़ के एट bearings आते हैं। और काफ़ी लोगों को ये मिसकंसेप्शन है, ये गलत लगता है कि अगर तुम्हारे एट व्हील्स हैं टोटल, मतलब अगर तुम्हारा फोर व्हील सेटअप है inline skate का और तुम्हें सारे bearings change करने हैं, तो काफ़ी लोगों को ये लगता है कि तुम्हें खाली एट bearings चाहिए, जो कि काफ़ी कॉमन मिसअंडरस्टैंडिंग है। तुम्हें एट bearings नहीं चाहिए, क्योंकि एक व्हील में दो bearings लगते हैं, तो दो इंटू एट तुम्हें सिक्सटीन bearings चाहिए टोटल। तो तुम्हारा टोटल खर्चा अगर तुम Decathlon से लेते हो तो six three hundred into two six hundred rupees का होगा टोटल खर्चा। तो ये चीज़ पहले मुझे भी गलत फहमी थी कि एट बेरिंग से काम हो जाएगा, बट सिक्सटीन bearings चाहिए। अब पहले इनके व्हील्स अलग कर लेते हैं, उसके बाद मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि bearings कैसे निकालने हैं और नए वाले कैसे इंस्टॉल करने हैं, और हम देखेंगे कि कितने गंदे हो रखे हैं इसके bearings, ठीक है। अब निकाल लिए मैंने दोनों व्हील्स, साइज़ का डिफरेंस देख लो, 80 मिलीमीटर घिस घुसा के ये 76 74 मिलीमीटर के आसपास रह गए, और ये है 110 मिलीमीटर, तो बहुत फ़र्क है साइज़ में। अब इनके bearings मैं दिखाता हूँ तुम्हें कैसे निकालने हैं और कैसे क्लीन करने हैं using normal L N keys जो तुम्हें अपने स्केट्स के साथ मिलेंगी। तो अभी मैंने दोनों को निकाला है जस्ट, और दोनों की ऐसी कंडीशन है। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि बेरिंग निकालना कैसे है इसका। अब बेरिंग को बाहर निकालने के लिए सबसे पहले तुम्हें एल एन कीज़ चाहिए, खाली एक ही एल एन की से काम हो जाएगा। तो एक एल एन की लेके तुम्हें इसकी जो लॉन्ग एंड है इसको इंसर्ट करना है अपने बेरिंग में, और खाली इसके एक बेरिंग के एंड तक जाना है। ध्यान रखना है कि दूसरे बेरिंग को पीछे टच ना हो। एक बेरिंग के एंड तक जाके यहाँ से इसको अपने हाथ से फोर्स लगाओगे एंड में जाके, तो ये देख रहे हो ये बाहर आना शुरू हो गया हल्का हल्का। अब घुमाते घुमाते इसको पूरा बाहर, ठीक है, ये तुम्हारा आ गया बेरिंग बाहर। एक एक बेरिंग बाहर आने के बाद बीच का स्पेसर तो बहुत आराम से बाहर आ जाएगा, इसको स्पेसर बोलते हैं। इसको तुम ऐसे हाथ में उल्टा करोगे तो ये स्पेसर तुम्हारा बाहर आ गया, ठीक है। ये बहुत सिंपल है, इसको हटा दिया। पीछे वाला बेरिंग निकालने के लिए कुछ नहीं करना, यही एल एन की वापस लेनी है और घुमाते घुमाते इससे बस हल्का हल्का फोर्स लगाना है, ठीक है, इवनली लगाना है। ध्यान रखना है कि एक ही साइड से अगर तुम ज़्यादा दबा दोगे तो वहाँ से बेरिंग दब जाएगा, और ये फोर्स लगा के ये बेरिंग बाहर आ गया।
ठीक है, ये abec 7 bearing है, अभी मैं एबेक 5 दिखाता हूँ तुम्हें। अब अगर तुमने आगे वाला बेयरिंग निकाल लिया है और स्पेसर भी निकाल लिया और पीछे वाला बेयरिंग थोड़ा सा टाइट है, आराम से नहीं निकल रहा, तो इसका एक बहुत सिंपल हैक है। तुम इसका नट जो लो जो साथ में आता है, इसके नट को अंदर डालो इसके, ठीक है, एल एन की लो, नट के बीच में इंसर्ट करो इधर ही जहाँ पे ये होती है, पीछे अपना हाथ रखो, ठीक है, और पुश कर दो बस इसको बाहर। नहीं, हाथ से भी कर सकते हो, ये देखो बाहर आ गया पूरा। तो बहुत सिंपली बाहर आ जाता है इस टेक्निक से, अदरवाइज़ थोड़ी मुश्किल हो सकती है। अब हम खोलेंगे abec 7 का पैकेज, न्यू bearings निकालेंगे इसके। तो हमें खाली दो व्हील्स के चेंज करके दिखा रहा हूँ मैं तुम्हें, तो मेरे को टोटल 4 bearings चाहिए होंगे अभी। तो इसको हम ध्यान रखेंगे कि अलग रखें, मिक्स नहीं होने चाहिए, ठीक है। अब बेयरिंग निकालना मुश्किल काम था, बेयरिंग लगाना बहुत सिंपल काम है। तुमने यहाँ से एक बेयरिंग उठाया, ठीक है, इसमें डाला और प्रेस कर दिया। अगर तुम लकी हो तो ये एक बारी में प्रेस हो जाएगा। अगर ये पूरा अंदर नहीं जाता है जस्ट इन केस, तो इसको यहाँ रख के मैं तुम्हें दूसरे बेयरिंग के साथ दिखाऊंगा। ये पहले इसका स्पेसर उठाया, ठीक है, स्पेसर उठा के बीच में इंसर्ट किया, दूसरा बेयरिंग उठाया। अब मान लेते हैं कि अंदर नहीं जा रहा तुम्हारे दबाने पे भी आराम से, तो इसको हल्का से जितना जा रहा है उतना अंदर कर दो और नीचे रखो इसको नॉर्मली और प्रेस कर दो, ठीक है। ये बिल्कुल इवन रहना चाहिए, ठीक है। ये था तरीका आज का bearings निकाल के री इंस्टॉल करने का। बेशक तुम क्लीन कर रहे हो या फिर तुम रिप्लेस कर रहे हो, दोनों तरीके इसमें काम आ जाएंगे। दोनों तरीके से, मतलब दोनों चीज़ों के लिए इस तरीके को यूज़ कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ तुम्हें और कैसे टाइप की वीडियोस चाहिए। मैं थर्टी डेज़ थर्टी वीडियोस का चैलेंज कर रहा हूँ, तो जो भी तुम्हारे एफ ए क्यूज़ हैं inline skating के बारे में, जो मोस्टली मैं घर पे बना पाऊँ, ट्यूटोरियल्स वगैरह अभी शायद थोड़े कम रहेंगे क्योंकि कोविड सिचुएशन है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है। और सब्सक्राइब कर लो प्लीज़, तुम्हारे सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए happy skating, Indian skate noob सलाम, बाय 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 बाय।